हाय नमस्कार, आप सब कैसे हैं? स्वागत है आप सभी का एक और नए शानदार वीडियो में। बात करने वाले हैं बिहार पुलिस और बिहार दरोगा की नई भर्ती को लेकर जो है क्या अपडेट आया हुआ है, आज हम इस में बात करने वाले हैं। जो पुरानी वैकेंसी बिहार पुलिस कांस्टेबल की जो ऑलरेडी निरस्त हो चुकी है, तो उसको भी लेकर अपडेट आया हुआ है कि उसका एग्जाम का प्रोसेस वगैरह के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ बिहार पुलिस में नई भर्ती को लेकर भी अपडेट आ चुका है और कितने पदों पर भर्ती आने वाली है, बारहवीं पास के लिए शानदार अपॉर्चुनिटी यहाँ पे रहने वाली है। इसके अलावा बिहार दरोगा की जो है 2000 से अधिक पदों पे नई भर्ती का जो है अपडेट भी आ चुका है। तो इन सब अपडेट के बारे में हम यहाँ पे इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिए। वीडियो बनाने का एक ही मकसद है फ्रेंड्स कि आप सब मोटिवेटेड रहें और अपनी निरंतर तैयारी करते रहें, क्योंकि बिहार में बम्पर भर्ती का जो है सिलसिला शुरू हो चुका है। इसके अलावा तीन ऐसी वैकेंसी के बारे में चर्चा करेंगे जिसमें आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं अगर आप एलिजिबल है, जैसे कि स्वास्थ्य विभाग में, बिहार बिजली विभाग में, पंचायती राज विभाग में। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग में एक और नई वैकेंसी के बारे में चर्चा करेंगे। तो ये सारी वैकेंसी जो है बम्पर भर्ती के तरह आ रही है। तेरह हजार, किसी में छब्बीस सौ, किसी में पैंतालीस सौ, किसी में बीस हजार, बाईस हजार वैकेंसी। ऐसी वैकेंसी जो है बिहार में लगातार जो है आपको देखने को मिलेगी और विभाग वाइज एक एक करके वैकेंसी जो है आपको देखने को मिलेगी। और इस चैनल पे लगातार आप लोग को जो है अपडेट के साथ कवर किया जा रहा है सभी वैकेंसी को। तो चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। और अभी तक आप हमारे Telegram से नहीं जुड़े हैं, WhatsApp से नहीं जुड़े हैं, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूं, उससे आप जरूर जुड़ जाइएगा। वहां पे मैं आपको छोटे छोटे अपडेट जो है शेयर करते रहता हूं। तो चलिए आपको जो है बिहार दरोगा बिहार पुलिस के अपडेट को पूरी तरह से अच्छे से बताते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, ये आपका जो अपडेट निकल कर आ रहा है, बिहार में पुलिस, स्वास्थ्य और ऊर्जा विभाग में बहाली प्रक्रिया पर काम शुरू। यहाँ पे आप देखेंगे तो बिहार पुलिस का जो है, पहले मैं आपको अपडेट देता हूँ, फिर बाकी के जो विभाग में ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया हुआ है उसके बारे में हम आपको जो है बताएंगे। जैसे इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, ऑनलाइन का डेट आ चुका है, सिलेक्शन प्रोसेस, एज लिमिट सब चीज आ चुका है, क्वालिफिकेशन वगैरह भी। फिर बिजली कंपनी में जो छब्बीस वैकेंसी है इसका भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, सब चीज आ चुका है। फिलहाल हम जानते हैं बिहार पुलिस में इस साल पैंतालीस हजार छह सौ पचास पदों पर होगी बहाली, चल रही है तैयारी। अब यहाँ बताया गया है कि बिहार पुलिस में इस साल पैंतालीस हजार छह सौ पचास पदों पर बहाली की संभावना है। इसको लेकर बिहार पुलिस मुख्यालय ने तैयारी पूरी कर ली है। इसमें चौबीस हजार दो सौ उनहत्तर नए पदों पर, जबकि इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे सिपाही के पूर्व से लंबित पदों पर बहाली होगी। यानी जो पहले से लंबित पद हैं जिसका आवेदन निरस्त कर दिया गया था, मतलब वैकेंसी निरस्त कर दी गई थी इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पे, जिसमें रिटर्न एग्जाम हुए थे और धांधली को लेकर जो है इसको रद्द कर दिया गया था। इक्कीस हजार नौ सौ तीन सौ इक्यानवे पद थे यहाँ पे, तो इसको भी यहाँ पे संपूर्ण जो है कर लिया जाएगा। तो पहले इसको संपूर्ण किया जाएगा और उसके बाद से नई भर्ती जो है चौबीस हजार दो सौ उनहत्तर पदों पे करे जाएंगे। यहाँ बोला गया कि नए पदों पर बहाली को लेकर गृह विभाग और वित्त विभाग की मंजूरी के बाद जल्द ही रोस्टर तैयार कर संबंधित आयोग को भेजा जाएगा। मतलब जो है यहाँ पे जो है ना गृह विभाग और वित्त विभाग से मंजूरी लेने के लिए जो है नए पदों पर जो इसकी रोस्टर वगैरह जो है यहाँ पे तैयार किया जा रहा है। और जैसे ये सब तैयार हो जाएगा उसके बाद से संबंधित जो आयोग है उसको जो है सारी जानकारी यहाँ पे भेज दिया जाएगा कि ये भर्ती जो यहाँ पे आने वाली है।
यहाँ बताया जा रहा है कि इस साल बहाली को लेकर कुल चिन्हित चौबीस हजार दो सौ उनहत्तर पदों में उन्नीस हजार छह सौ उनहत्तर पद सिपाही के रहने वाले, यानी उन्नीस हजार चार सौ उनहत्तर पद सिर्फ और सिर्फ कांस्टेबल के आने वाले हैं, जिसमें सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ पास आपके जो है यहाँ पे मांगे जाएंगे। इसके अलावा अट्ठाईस सौ पद सिपाही चालक के यहाँ पे रहने वाले हैं, यानी ड्राइवर कांस्टेबल की वैकेंसी यहाँ पे आने वाली है, जो दसवीं पास होती है और उसमें आपको जो है डीएल मांगा जाता है, ड्राइविंग लाइसेंस मांगा जाता है। इसके बाद दो हजार पद दरोगा एवं समकक्ष के रखे गए हैं, यानी दो हजार जो पद होंगे फ्रेंड्स वो आपको जो है ना एएसआई सब इंस्पेक्टर यानी दरोगा की आपके रहने वाली है। इसमें ग्रेजुएशन बोला जाता है, मतलब अगर आप ग्रेजुएशन पास रहेंगे तो आप जो है दरोगा वाले पद पर आवेदन कर सकते हैं। और चालक सिपाही में दसवीं पास होती है तो दसवीं पास आप रहेंगे और साथ साथ आपको ड्राइविंग लाइसेंस फोर व्हीलर का होना चाहिए, H M B I L M B दोनों में से कोई रहेगा तो चल जाएगा। और इसके बाद से कांस्टेबल बारहवीं पास के लिए उन्नीस हजार चार सौ उनहत्तर पदों पर नई भर्ती यहाँ पे आने वाली है। जो पुरानी वैकेंसी है फ्रेंड्स, जो लंबित है इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पद, उसको पहले संपन्न किया जाएगा और फिर बाद में जो ये वैकेंसी जो है निकाली जाएगी। तो मुझे मानना है कि अगस्त में जो है बिहार पुलिस की जो भर्ती निकाली गई थी उसका जो है अगस्त में एग्जाम होना है, जो रद्द हुआ था। तो अगस्त के बाद आपको सितंबर में जो है नई बहाली देखने को आपको बहुत जल्द मिल जाएगा, या हो सकता है कि उससे पहले भी आपका जो है नया आवेदन जो है निकाल दिया जाए, आवेदन भरने के लिए फॉर्म जो है आ जाए। बिहार पुलिस मुख्यालय के मुताबिक सूबे की बढ़ती जनसंख्या और डायल एक सौ बारह की आवश्यकता को देखते हुए गृह विभाग ने बीते साल बिहार पुलिस के लिए पचहत्तर हजार पांच सौ तैंतालीस पदों का सृजन किया था। इनमें जनसंख्या आधारित सीधी नियुक्ति के इतना पदों में इतना पदों पर बहाली हेतु प्रक्रिया की जा रही है। तो फ्रेंड देख रहे हैं ना, ये अपडेट आपका जो है बिहार पुलिस का हो गया। अब हम बात करते हैं यहाँ पे हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर को बनाया जाएगा सशक्त, पैंतालीस सीएचओ की हो रही है नियुक्ति। अब ये जो पैंतालीस सीएचओ की जो वैकेंसी होने वाली है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, मैं आपको पहले दिखाना चाहूंगा। ये देखिए, ये आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ये आपका जो है D S helping forever dot com की वेबसाइट पे मिल जाएगा। बिहार स्वास्थ्य विभाग में सीएचओ के पैंतालीस पदों पर नई भर्ती का जो यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। इसका आवेदन जो है एक जुलाई से लेकर इक्कीस जुलाई तक होंगे। इसमें आपका जो है फी पांच सौ रुपया है और S C S T female के लिए ढाई सौ रुपया एप्लीकेशन फी देना होगा। इक्कीस से पैंतालीस वर्ष की उम्र सीमा यहाँ पे रखी गई है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपको सीटों की संख्या दिया गया है। यहाँ पे अगर आपने बीएससी नर्सिंग कर रखा हुआ है और साथ में आपने सिक्स मंथ का जो है सर्टिफिकेट ले रखा हुआ है, सर्टिफिकेट इन कम्युनिटी हेल्थ में, तो आप फॉर्म भर सकते हैं। या अगर आपने बीएससी नर्सिंग या बीएससी पोस्ट नर्सिंग या जीएनएम कर रखे हैं और साथ में आपने सर्टिफिकेट ले रखा हुआ है सीसीएच का, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी इसमें जो है चालीस हजार होगा, लेकिन ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है फ्रेंड्स, कुछ समय पीरियड के लिए आपको जो वैकेंसी करी जा रही है, उसके बाद से आपको हटाया भी सकता है या परमानेंट भी रखा जा सकता है। इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है कुछ इस प्रकार से फ्रेंड्स, आप ये सारी इंफॉर्मेशन को पढ़ सकते हैं। ये वैकेंसी इससे पहले भी आई हुई थी जिसको रद्द कर दिया गया था और फिर दोबारा जो है इसको रिज्यूम किया गया है। मार्च में वैकेंसी आई थी, आवेदन अभी स्टार्ट होने से पहले ही रद्द हो गया था। तो ये जो है वैकेंसी आपका चल रही है, इसका आप फॉर्म भर सकते हैं। इस तरह से बिजली विभाग में जो वैकेंसी आई हुई है आप यहाँ पे देख पाएंगे, 2600 पदों पर जो है नियमित बहाली को यहाँ पे जो है कल से ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे करे जाएंगे। तो इसको लेकर देखिए फ्रेंड्स, ये जो है अपडेट है बिहार बिजली विभाग की नई भर्ती 2610 पद है। इसमें आप देखेंगे तो अलग अलग जो है पद रखेंगे। इसमें आप देखेंगे तो दसवीं के साथ साथ आईटीआई जो कर रखा हुआ है इलेक्ट्रीशियन से वो फॉर्म भरेगा, जिन्हें चार इयर्स का इंजीनियरिंग डिग्री कर रखा हुआ है वही फॉर्म भरेगा, डिप्लोमा कर रखा हुआ है वही फॉर्म भरेगा, ग्रेजुएशन कोई किया हुआ है किसी भी विषय से तो फॉर्म भरेगा। और इसके बाद से स्टोर असिस्टेंट में भी ग्रेजुएशन चाहिए, जूनियर अकाउंट क्लर्क में आपको ग्रेजुएशन चाहिए कॉमर्स से, यानी बीकॉम वाले कैंडिडेट्स फॉर्म भरेंगे। और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड सबसे ज्यादा पद इसी में है दो हजार, तो इसमें मैट्रिक के साथ साथ आपको आईटीआई पास होने चाहिए इलेक्ट्रीशियन से, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें पहले रिटन एग्जाम होगा, फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन। ये आपकी सैलरी रहने वाली है, परमानेंट जॉब होने वाला है और हर तरह के लोग यहाँ फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे आके आप नोटिफिकेशन वगैरह को भी डाउनलोड कर सकते हैं और अपने स्तर से पढ़ सकते हैं, सारी जानकारी को समझ सकते हैं। तो ये दोनों वैकेंसी जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है। इसका आवेदन जो है बीस जून से होगा। बीस जून को हम एक प्रॉपर वीडियो लेकर आ जाएंगे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। इसके बाद से यहाँ पे आप देखेंगे ना, दो लाख नौकरियों के नियुक्ति पत्र जल्द, तीन लाख नौकरियां एक साल में मिलेगी विजय। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, इन्होंने बताया हुआ है कि तीन लाख नौकरियां एक साल में जो है यहाँ पे जो है हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। इसके अलावा आप देखेंगे फ्रेंड्स, एक और बहाली की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ देखिए स्वास्थ्य विभाग में, बिहार के जो स्वास्थ्य विभाग है ना, उसमें भी बहुत सारे पद खाली हैं, ऑलमोस्ट पचास हजार से ज्यादा पद खाली हैं, जिसमें आप देखेंगे स्वास्थ्य विभाग में तेरह हजार दो सौ सड़सठ पदों पर होगी बहाली। आयुष चिकित्सक के इतना, सीएचओ के पैंतालीस जिसका नोटिफिकेशन आ चुका है, मैंने आपको भी दिखाया। मेडिकल ऑफिसर के सात सौ संतावन, ऑप्थेल्मिक सहायक के दो सौ बीस, स्टाफ नर्स के पच्चीस सौ, एएनएम के बारह सौ उनतीस और लैब टेक्नीशियन के नौ सौ बयासी, लॉजिस्टिक मैनेजर के अड़तीस, प्रखंड स्वास्थ्य प्रबंधक के सत्तानवे, ब्लॉक अकाउंटेंट के अड़तीस। ब्लॉक अकाउंटेंट में कौन, जो बीकॉम कर रखा हुआ है अकाउंटिंग से, मतलब कॉमर्स से, वो फॉर्म भर सकता है, मतलब बीकॉम करा हुआ है। इसके बाद प्रखंड अनुश्रवण सहायक के और प्रखंड सामुदायिक उत्प्रेरक के जो है चौवन सौ वैकेंसी यहाँ पे आ रही है। यही नहीं, इसके अलावा एक और वैकेंसी आने वाली है फ्रेंड्स, ये देखिए, इसका जो है कैबिनेट से मंजूरी मिल चुका है। पंचायती राज विभाग में छत्तीस सौ पचास पदों पर जल्द बहाली, बाईस सौ तीस न्याय मित्र और सचिव के चौदह सौ बीस पदों पर नियुक्ति के प्रस्ताव को नीतीश कैबिनेट से स्वीकृति यहाँ पे जो है मिल चुकी है। इसके अलावा मैंने आप लोगों को नोटिफिकेशन भी दिखाया था ये वाला कि सचिव के छत्तीस सौ, न्याय मित्र और कचहरी सचिव के छत्तीस सौ तीस पदों पर दो महीने में बहाली, यानी दो महीने के अंदर ही जो फ्रेंड्स ये बहाली का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा सचिव वाले पोस्ट पे। यहाँ पे बताया गया कि सचिव के कितने पद खाली हैं, न्याय मित्र कितने पद खाली हैं, अलग अलग जिला वाइज आप जो वैकेंसी को यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बिहार में ना बहुत सी वैकेंसी जो है आपको आने वाली है। अभी आपका समय ये है कि आप मन लगा पढ़िए, अपनी जो है बेसिक को स्ट्रॉन्ग करिए, जो भी आप तैयारी कर रहे हैं अच्छे से पढ़िए, मन लगा पढ़िए, तो आप यहाँ पे जो है जॉब को ले पाएंगे। क्योंकि लगातार जो है कई सारी वैकेंसी जो है बिहार में आने वाली है। और मैंने आपको बता दूं, बिहार में आने वाले वित्तीय वर्ष में पांच लाख से अधिक सीट जो है खाली है और इन सब पद को जो है भरने के लिए सरकार जो है मिशन मोड में काम कर रही है। तो आप लोग लग जाइए फ्रेंड्स, दरोगा से लेकर सिपाही तक जो है सारी वैकेंसी, ड्राइवर, इसके अलावा सचिव, इसके अलावा क्लर्क, बहुत सारी विभाग वाइज वैकेंसी आने वाली है। इसके अलावा अभी जो है पटना हाई कोर्ट में वैकेंसी आएगी डाटा एंट्री ऑपरेटर के। इसके अलावा सचिवालय में भी डाटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली जो है बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। तो तमाम वैकेंसी जो है ये सब जो है अपकमिंग वैकेंसी है। आप लोग जो है मन लगा के पढ़िए। वीडियो बनाने का एक ही मकसद होता है फ्रेंड्स कि आप लोग को जागरूक करना कि बिहार में तमाम वैकेंसियां आ रही है, आप लोग जहां भी है अच्छे से तैयारी करिए, अपनी जो है पढ़ाई निरंतर जो है कंटिन्यू रखिए, ताकि जो है जो भी वैकेंसी आए उसको लेकर जो है आप लोग आवेदन कर सके, आपकी तैयारी मजबूत रहेगी, तभी जाके आप जो कोई ना कोई एंट्रेंस एग्जाम को निकाल पाएंगे। अब यहाँ पे ये भी एक न्यूज़ पर कटिंग देख सकते हैं, इन्होंने भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि बिहार पुलिस में पैंतालीस हजार छह सौ पचास पदों पर होगी बहाली। ये सारी जानकारी यहाँ पे आपको दे दिया गया है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा। और भी बाकी सब अपडेट आप जो है DS helping forever dot com की वेबसाइट से आप देख सकते हैं। जो भी अपकमिंग वैकेंसी है, सेंट्रल जॉब की वैकेंसी है, इसके अलावा और भी जो भी एडमिट कार्ड, स्टेट जॉब्स जो भी है, ये सब आपको जो यहाँ पे देखने को मिलेंगे। आप लगातार जो है इस वेबसाइट पे आकर जो है वैकेंसी को लगातार जो है चेक कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आया होगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।